Hello friends, welcome to my channel all about jobs में। फ्रेंड्स, UJVNL यानी कि Uttarakhand Jal Vidyut Nigam Ltd की तरफ से एक बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर्स इसके लिए कंप्लीटली एलिजिबल है, परमानेंट जॉब है। इसमें आपको सैलरी 44,900 पर मंथ मिल जाएगी। ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आप लोग देख पा रहे हो कि Uttarakhand Jal Vidyut Nigam Ltd की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, यहीं पे junior engineer के लिए वैकेंसी निकल के आया है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 76 है। इसमें ऑनलाइन फॉर्म फिलअप स्टार्ट होगा 15 दिसंबर 2021 से और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन के लिए लास्ट डेट रखा गया है 28 जनवरी 2022 और एप्लीकेशन फी सबमिशन के लिए लास्ट डेट रखा गया है 30 जनवरी 2022 और आपका रिटन टेस्ट होगा जून 2022 पे। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी डाउट्स या तो क्वेश्चन है तो आप लोग इसी फ़ोन नंबर या तो ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करके आपका डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिटेल्स पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है junior engineer सिविल के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 25 है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी को हर एक कैटेगरी पे डिवाइड किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। इसमें आपका डिपार्टमेंट UJVNL रहेगी। इसमें आपको सैलरी 44,900 से लेके 1,42,400 पर मंथ मिल जाएगी। इसमें एज लिमिट 18 इयर्स से लेके 42 इयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप लोग अप्रेंटिसशिप वगैरह करके रखे हो तो उस केस में आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी। ये एक परमानेंट जॉब है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में से 3 साल का डिप्लोमा की हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप लोग जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट हो तो उस केस में आपको डिप्लोमा में मिनिमम 55% मार्क्स होनी चाहिए। और अगर आप लोग S C S T P W D candidate हो तो उस केस में आपका डिप्लोमा में मिनिमम 50% मार्क्स होनी चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स, सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपका रिटन टेस्ट होगा जो ऑफलाइन होगा। अगर आप रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। रिटन टेस्ट में आपका टोटल 100 मार्क्स का एग्जाम होगा, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस रहेगी, 2 आवर्स का टाइम ड्यूरेशन रखा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है junior engineer सिविल के लिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 5 है। इसमें आपका डिपार्टमेंट पावर ट्रांसमिशन रहेगी और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी को हर एक कैटेगरी पे डिवाइड किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। इसमें आपको सैलरी लेवल 7 यानी कि 44,900 से लेके 1,42,400 पर मंथ मिल जाएगी। एज लिमिट 18 इयर्स से लेके 42 इयर्स रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग कोई भी अप्रेंटिसशिप वगैरह करके रखे हो तो उस केस में आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी।
ये भी एक परमानेंट जॉब है। बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में से तीन साल का डिप्लोमा किए हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप लोग जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट हो तो उस केस में आपका डिप्लोमा में मिनिमम 55% मार्क्स होनी चाहिए। और अगर आप लोग S C S T P W D candidate हो तो उस केस में आपका डिप्लोमा में मिनिमम 50% मार्क्स होनी चाहिए। नेक्स्ट फ्रेंड सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपका रिटन टेस्ट होगा। अगर आप रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी और रिटन टेस्ट आपका 100 मार्क्स का होगा। एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस रहेगी, टू आवर्स का टाइम ड्यूरेशन रखा गया है और रिटन टेस्ट आपका ऑफलाइन होगा। नेक्स्ट है junior engineer के लिए, जिसमें total number of vacancy ten है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी को हर एक कैटेगरी पे डिवाइड किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। इसमें आपका डिपार्टमेंट ऊर्जा विभाग यानी कि एनर्जी डिपार्टमेंट रहेगी। इसमें आपको सैलरी लेवल सिक्स के हिसाब से यानी कि thirty five thousand four hundred से लेके one lakhs twelve thousand four hundred per month मिल जाएगी। एज लिमिट 21 ईयर्स से लेके 42 ईयर्स तक रखा गया है। ये भी परमानेंट जॉब है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल में से तीन साल का डिप्लोमा किए हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट फ्रेंड सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपका रिटन टेस्ट होगा। अगर आप लोग रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। रिटन टेस्ट आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस रहेगी, टू आवर्स का टाइम ड्यूरेशन रखा गया है और रिटन टेस्ट आपका ऑफलाइन होगा। नेक्स्ट है junior engineer इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 15 है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी को हर एक कैटेगरी पे डिवाइड किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। इसमें आपका डिपार्टमेंट जल विद्युत निगम रहेगी। इसमें आपको सैलरी 44,900 से लेके one lakhs forty two thousand four hundred per month मिल जाएगी। एज लिमिट यहीं पे 18 इयर्स से लेके 42 इयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग अप्रेंटिसशिप वगैरह करके रखे हो तो उस केस में आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी। ये भी परमानेंट जॉब है। इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग मैकेनिकल या तो इलेक्ट्रिकल में से तीन साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग जनरल या तो ओबीसी कैंडिडेट हो तो उस केस में आपका डिप्लोमा में मिनिमम 55% मार्क्स होनी चाहिए। और अगर आप लोग S C S T P W D candidate हो तो उस केस में आपका डिप्लोमा में मिनिमम 50% मार्क्स होनी चाहिए। नेक्स्ट फ्रेंड सिलेक्शन प्रोसीड्योर यहीं पे सेम रखा गया है। फर्स्ट आपका रिटन टेस्ट होगा। अगर आप रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करते हो तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। रिटन टेस्ट आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस रहेगी, टू आवर्स का टाइम ड्यूरेशन रखा गया है और रिटन टेस्ट आपका ऑफलाइन होगा। नेक्स्ट पोस्ट है junior engineer यांत्रिक यानी कि जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के लिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी को हर एक कैटेगरी पे डिवाइड किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर सकते हो। इसमें भी आपका डिपार्टमेंट जल विद्युत निगम विभाग रहेगी। इसमें आपको सैलरी 44,900 से लेके one lakhs forty two thousand four hundred per month मिल जाएगी। एज लिमिट 18 ईयर्स से लेके 42 ईयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग कोई भी अप्रेंटिसशिप वगैरह करके रखे हो तो उस केस में आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी। ये भी परमानेंट जॉब है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग मैकेनिकल या तो इलेक्ट्रिकल में से तीन साल का डिप्लोमा किए हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग जनरल या तो ओबीसी कैंडिडेट हो तो उस केस में आपका डिप्लोमा में मिनिमम 55% मार्क्स होनी चाहिए। अगर आप लोग S C S T candidate हो तो उस केस में आपका डिप्लोमा में मिनिमम 50% मार्क्स होनी चाहिए। नेक्स्ट उसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप लोग हायर क्वालिफाइड हो यानी कि बी बी टेक करके रखे हो तो आप लोग कोई भी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हो।
इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे भी सिलेक्शन प्रोसीड्योर सेम रखा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है junior engineer के लिए, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 11 है। इसमें आपको सैलरी लेवल सिक्स के हिसाब से यानी कि thirty five thousand four hundred से लेके one lakhs twelve thousand four hundred per month मिल जाएगी। एज लिमिट ट्वेंटी वन ईयर्स से लेके फोर्टी टू ईयर्स तक रखा गया है। ये भी परमानेंट जॉब है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल या तो केमिकल इंजीनियरिंग में से तीन साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपका रिटन टेस्ट होगा, अगर आप लोग इसमें क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन रहेगी, टू आवर्स का टाइम ड्यूरेशन रखा गया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे अगर आप लोग जनरल या तो ओबीसी कैंडिडेट हो तो उस केस में आपको रिटन टेस्ट में मिनिमम 45% मार्क्स लाना होगा। और अगर आप लोग S C S T P W D candidate हो तो उस केस में आपको रिटन टेस्ट में मिनिमम 35% मार्क्स लाना होगा इसमें क्वालिफाई करने के लिए। और रिटन टेस्ट में हर एक क्वेश्चन के लिए वन मार्क्स कंसीडर किया गया है और इसमें नेगेटिव मार्किंग रखा गया है। अगर आप लोग एग्जाम देने के टाइम कोई भी आंसर्स गलत करते हो तो उस केस में आपका वन फोर्थ मार्क्स डिडक्ट हो जाएगी। उसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप लोग S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोग को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। जैसे S C S T candidate के लिए पाँच साल का, ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन साल का और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए टेन ईयर्स की एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी वेबसाइट में जाके आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स इसमें ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि इस नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया गया कि अगर आप लोग उत्तराखंड या तो उत्तर प्रदेश में से बिलोंग करते हो तो ही आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो, इसमें अप्लाई कर सकते हो। इन्होंने इस नोटिफिकेशन में मेंशन किया है कि अगर आप लोग भारत का नागरिक हो तो इसके लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हो, यानी कि ऑल ओवर इंडिया अगर आप लोग किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके अलावा इन्होंने इस नोटिफिकेशन में एप्लीकेशन फ़ी के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया है, बट जब इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा तो उस टाइम कंफर्मेशन मिलेगा कि इसमें ऑल ओवर इंडिया अप्लाई कर सकते या नहीं कर सकते। अगर ऐसा कुछ अपडेट आता है किसी उत्तराखंड या तो उत्तर प्रदेश वाले इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और उसके साथ एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, तो फ्रेंड्स मैं वो चीज़ टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दूंगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और वीडियो का डिटेल्स। मैं इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पीडीएफ मेरा टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। और उसके अलावा जॉब के रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ या तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूंगा। तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग वहां से चेकआउट कर लेना और अप्लाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके।
और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।